स्कूल कॉलेज आफटर 15 डेज क्या ओपन हो सकता है कौन सा आप बोर सकते स्टेट यह बोल रहे कि 15 डेज की बाद स्कूल कॉलेज ओपन होने के बारे में डिसकस होगा और इसके साथ साथ अभी WB Education Director जो है वो क्या बोल रहें देख सकते हैं यहाँ पर no relation between school reopening and college reopening and spread of virus क्या बोला जारे आपको बताऊंगा Omicron बहुत ही जल्दी इंड भी हो सकते एक्सपर्स बोल रहें offline classes का future क्या होगा सब कुछ आपके साथ discussion होगा इस वीडियो में वीडियो कौन तक देखना वीडियो को शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब करना तो चलिए ज्याद समय न लेते हैं वीडियो को आगे बढ़ाते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको ये बता देता हूँ अगर आप गेट 2022 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अनकेडिमी आप लोगों के लिए लाया है All India Mock Test Series जो कि हर एक संडे हो रहा है अभी जैनवारी 30 तरीक तक आपका होगा फेवरेरी में आपका गेट एक्जामिनेशन है उससे पहले आपका कितना All India Rank आ रहा है कितने आप प्रिपेर्ड है सब इसके साथ साथ आपको यह बता देता हूँ आनकेडिमी का जो मेगा कॉमबेट टेस्ट होते है वो भी फिर से आपका होगा 20 क्वेस्टेंस रहेंगे 60 मिनिट्स टाइम रहेगा जैनवरी 23rd 11 एम से आपका वो टेस्ट होगा अगर आप टॉप 200 लाकी पाटिसिपेट हुए तो आपको exciting offers मिलेगा, exciting gifts मिलेगा आनकेडिमी के तरफ से और definitely आप कितना prepared है, गेट के लिए कितना अच्छा performance है आपका, सब कुछ आपको मिलेगा, एक scoreboard मिलेगा, कितना score आया है, rank कितना आया है, तो definitely आप अच्छे से preparation करने के लिए गेट के लिए आनकेडिमी का जो mock test है इस पर भी बैठी है, free enroll कीजे, एंड जो आनकेडिमी का gate मेगा combat test इस पर भी बैठी है, इस पर भी free enroll कर सकते है, coupon code same ही है, SITL10, आनकेडिमी का new batches स्टार्ट हुआ है, 2023 and 2024 के लिए जो जो students preparation कर रहे हैं, gate के लिए, उनके लिए देखिए, अनकेडिमी mechanical हो गया, civil हो गया, CSIT Electrical, Electronics, किसी भी आपका branch, सभी के लिए new courses ला रहे हैं, already 19 January सी ये classes जो है, चालू होगा बोल दिया गया है, coupon code use करने SITL10, तो आपको instant 10% discount मिल जाएगा, सभी courses मिलेगा, अगर आप 12 months का जो है course खरीदे, तो आपको extra 2 months free में course मिलेगा, तो 23% तक आप आपका पैसा save कर सकते है उसके साथ साथ, अगर आप 24 months का course खरीदे, आपको extra 4 months का free में course मिल जाएगा, तो definitely 23% जो आपका extra पैसा save हो रहा है, वो काम में लगाईए, coupon code use करने SITL10, 12 months का अगर course खरीदे, तो extra 2 months, और 24 months का अगर आप course खरीदे, तो extra 4 months का आपको course बिलकुल free में मिल जाएगा, तो आपको सभी courses का link भी मिल जाएगा, SITL10 coupon code है, सभी के लिए, mock test and mega combat test आप free में enroll कर सकते, वो definitely कीजे, and course buy भी आप कर सकते, अगर आप gate के लिए, 2023 या फिर 2024 के लिए, सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ, देखिए, WB education director के तरफ से क्या बोला जा रहा है, no relation between school reopening and spread of COVID-19, WB education director, there is no relation between opening school and colleges and spread of coronavirus, there is no evidence linking the two, and there is no justification now to keep the school closed, even if there are new waves of COVID-19, closing of schools and colleges also should be the last resort, मतलब school colleges एकदम last में close करने के लिए बोला जा रहा है, जो कि पूरा उल्टा हो रहा है भी, इंडिया हो या फिर किसी भी जगा पे, इंडिया का different different state पे, सबसे पहले omicron का अगर वेवा है, तो सबसे पहले school and colleges को बंद किया जाता है, और यहाँ पे देखिए, world banks चुका जो ह global education director, उनके तरफ से ये बोला जा रहा है कि सबसे last में school college close होना चाहिए, एक बार भी ऐसा प्रूब नहीं हुआ है, कि school college से omicron fell रहा है, तो school college में अगर totally covid protocol follow किया जाए, तो school college बंद करना ठीक नहीं है, इस time के अंदर school college को open करना चाहिए, यही बोला जा रहा है, world bank के जो global education director है, उनके तरफ से, clearly बोला जा रहा है कि दोनों में कोई भी link नहीं है, हाँ, थोड़ा बहुत spread हो सकता है, school and colleges से भी, तो जो school में spread हो रहा है, वो school बंद कीजे, जो colleges में spread हो रहा है, वो college बंद कीजे, पर पूरा एकदम सबसे पहले ही announce कर दिया जा रहा है कि school college बंद होग ये, online education में भी study हो रहा है, ठीक ठाक, examination भी हो रहा है, ठीक ठाक, आपको क्या लगते है, definitely इस बारे में comment करके बताना, अब चलिए second job date है कि क्या आपका school college 15 days के बाद reopen होगा, कौन सा state बोल रहा है, क्या बोल रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ, तो अब देख सकते ये job date है, ये update है, दा हिंदू पर यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, महराष्टरा, to take call on reopening of schools in next 15 days, तो महराष्टर में अभी next 15 days के अंदर school and colleges opening के बारे में सोचा जाएगा, ये clearly mention किया गया है, महराष्टर में सबसे ज्यादा COVID का impact है, आपको पता है, तो वहाँ पर अगर next 15 days के अंद school college reopening के बारे में सोचा जा रहा है, तो definitely West Bengal में भी chances बढ़ जाता है कि school college reopen हो सकता है, पर मैं यहाँ पर यह नहीं बोल रहा है कि अभी सही बोल दिया गया है कि school college reopen होगा, अभी बोला जा रहा है कि सोचा जाएगा after 15 days, आपको पता है कि January का 31st तक West Bengal में भी school college close है, हो सकता है कि 31st के बाद February मन्त पे आपका close रहेगा या फिर नहीं रहेगा, उसका chance अभी वो भी बोलना possible नहीं है क्योंकि different state अभी फिर से school college reopening के बारे में सोच रहे है, क्या होगा नहीं होगा further videos में मैं आपको बताऊंगा, and IIT के professors के तरफ से एक important update आ रहा है, वो भी बोल रहा है कि इस time के अंदर जो COVID का pick है, में में जो कुछ-कुछ cities है, वहाँ पे already pick पे चल रहा है, hopefully ये जो pick है, ये जो situation है, बहुत ही जल्दी control भी हो जाएगा, और अगर बहुत ही जल्दी Omicron control में आ जाए, तो definitely offline class बहुत ही जल्दी start हो भी सकता है, हाँ, sanitization में थोड़ा time जाएगा, February में hopefully आपका open नहीं होगा, पर March से हो सकते हैं कि आपका open हो जाए, क्या बोला जा रहे, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हैं, ये क्या बोला जा रहा है, the free press journal पे यहाँ बोला जा रहा है, क्या बोला जा रहे, देखिए, COVID-19 third wave has reached its peak in Delhi, Mumbai and Kolkata, says IIT professor, तो IIT professor, Manind रगरवाल के तरफ से बोला जा रहा है, IIT कानपूर के professor, क्या बोला जा रहे, कि Omicron का जो peak है, Delhi, Mumbai and Kolkata में already peak में आ चुका है, तो अगर अभी सही Omicron, Delhi, Mumbai and Kolkata का peak पे है, तो definitely ये हम लोग समझ सकते हैं, कि February middle करके ये एकदम normalize ना हो, पर बहुत ही ज्यादा cases down हो जाएग February में उसके बाद sanitarization, ये सब आपका हो सकते school college में, March से आपका फिर से school college open होने का chances बढ़ जाता है, ये देखने के बाद, यहाँ पे देखिए बोला जा रहा है, कि he further said that COVID-19 will peak in Maharashtra, Gujarat and Haryana this week, तो जो भी हो रहा है, January का third week and January का last week के अंदर ही हो जाएग, उसके बाद February से दीरे दीरे करके Omicron का जो ये आपका peak है, ये थोड़ा थोड़ा करके down होगा, and February end करके ये बोला जा रहा है, कि हो सकता है, एकदम normalize हो जाए, Omicron, and उसके बाद school college reopen आपका हो सकता है, क्या बोला जा रहा है, मैंना आपको totally बताया, बहुत ही important update था, वीडियो को spread करना, वी आइक कीजिए, तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जुल्द नएए वीडियो के साथ, फिर सब लोस मुलाकात होगी, तब तक के लिए, बाब बाई!